पहलवानों को राहत, बृजभूषण घिरे। जंतर-मंतर पर प्रदर्शन के दौरान नफरती भाषण से पुलिस का इनकार। जंतर मंतर पर प्रदर्शन के दौरान पहलवानों ने नफरती भाषण नहीं दिए थे। शुक्रवार को अदालत में दिल्ली पुलिस के इस दावे से पहलवानों को राहत मिली है। दूसरी ओर कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बृजभूषण सिंह को अंतर्राष्ट्रीय रेफरी जगबीर सिंह ने घेरा है। वहीं दिल्ली पुलिस ने महिला पहलवान को साथ ले जाकर राजधानी में बृजभूषण के आवास पर जांच की रिपोर्ट दाखिल। दिल्ली पुलिस ने अदालत में पहलवान विनेश फोगाट, बजरंग पुनिया और साक्षी मलिक के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करने के अनुरोध वाली याचिका पर कार्रवाई रिपोर्ट दाखिल की। पुलिस ने कोर्ट में कहा है कि जंतर मंतर पर धरना देने वाले पहलवानों के खिलाफ नफरती भाषण का कोई मामला बनता ही नहीं है। पूरा मामला अदालत के समक्ष है। केंद्र सरकार ने भी आश्वासन दिया है, पंद्रह जून से पहले आरोप पत्र दायर कर दिया जाएगा। चार्जशीट दाखिल हो जाने दीजिए, समय आने पर अपनी बात रखूंगा। बृजभूषण सिंह। समझौते के लिए पहलवानों के कुश्ती महासंघ कार्यालय पहुंचने की बात निराधार है। बृजभूषण अपने रसूख और अफवाहों से परेशान कर रहे हैं। पुलिस उनकी गिरफ्तारी कर ले तो इंसाफ की उम्मीद है, वरना नहीं। विनेश फोगाट। सात महिला पहलवानों ने लगाए हैं यौन शोषण के आरोप। पंद्रह जून तक दिल्ली पुलिस आरोप पत्र दायर कर सकती है। भारतीय कुश्ती संघ के चुनाव की तैयारियां शुरू। भारतीय कुश्ती संघ के चुनाव के लिए तीस जून की समय सीमा निर्धारित करने के साथ आईओए तदर्थ समिति ने मतदाता सूची तैयार करनी शुरू कर दी है। यह चुनाव कराने की दिशा में पहला कदम है। इन चुनाव से पहले तदर्थ समिति के तीसरे सदस्य की नियुक्ति की जानी बाकी है।